फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मशरूम की ये इजी और टेस्टी सब्ज़ी। अच्छे रिजल्ट्स के लिए रेसिपी को अंत तक देखें और स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें। इस वीडियो में सबसे पहले हम मसाला तैयार करेंगे, जिससे कि हम इसकी ग्रेवी बनाएंगे। रेसिपी को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि रेसिपी नोटिफिकेशंस के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सबसे पहले गैस पे एक पैन रखेंगे, उसमें दो चम्मच तेल डाल देंगे। तेल के गर्म होने पे उसमें डाल देंगे रफली चॉप प्याज, लहसुन, अदरक और कुछ नारियल के टुकड़े। नारियल की जगह आप काजू के कुछ टुकड़े भी इस्तेमाल कर सकते हो। सबसे पहले तेल में मैंने नारियल के टुकड़ों को डाल दिया है और उसे फ्राई कर लेंगे थोड़ी देर के लिए। फिर अदरक डाल देंगे, रफली चॉप्ड अदरक, लहसुन इसमें डालकर हम फ्राई करेंगे। साथ ही डाल देंगे प्याज को भी और सबको हम अच्छे से पाँच छः मिनट के लिए पका लेंगे। मैंने दो बड़े साइज़ के प्याज का इस्तेमाल किया है। आंच को मैंने मीडियम से लो पर रखकर इन सबको पेशेंस के साथ फ्राई कर लिया है। जब इस पे हल्के ब्राउन मार्क्स आने लगेंगे तो इसमें हम डाल देंगे टमाटो। लाल टमाटर डालें पके हुए, इससे कलर अच्छा आता है। इसमें थोड़ा नमक डाल देंगे, ये टमाटर और प्याज को गलने में मदद करेगा और इसको भी मिला लेंगे हम। इस स्टेज पर आप चाहो तो इसे ढककर सिम पे टमाटर गलने के लिए छोड़ सकते हैं या ऐसे भी हिलाते हुए इसको पका लें। टमाटर हमारे धीरे-धीरे मैशी और पल्पी हो जाएंगे। अच्छे से पकना चाहिए हमारा ये मिक्सचर। देखिए इस तरह से टमाटर मैशी और गल जाएंगे, कलर चेंज हो जाएगा। एक बोल में दो बड़े चम्मच फ्रेश दही लेंगे। दही खट्टा नहीं होना चाहिए, फ्रेश होना चाहिए। अगर आप दही नहीं यूज़ करना चाहते तो इसके जगह दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हो। इसमें हम अपने सूखे मसाले डालेंगे। दही को थोड़ा मिला लें। फिर इसमें हम डालेंगे हल्दी का पाउडर। फिर इसमें डालेंगे थोड़ी तीखी लाल मिर्च, आधा चम्मच के करीब। और इसमें हम डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए, एक छोटा चम्मच डाला मैंने। इसके बाद हम इसमें डालेंगे भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, एक छोटा चम्मच, एक छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और दो बड़े चम्मच धनिया पाउडर। इन सबको हम दही के साथ अच्छे से मिला लेंगे और एक पेस्ट तैयार कर लेंगे।
मसाले अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। आप चाहें तो दूध भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तैयार करने के लिए अब हम अपने जार में ठंडे किए हुए प्याज टमाटर का मिक्सचर डाल देंगे और थोड़ा पानी डालकर लीड बंद करके इसको एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे इस तरह से। एक पैन लेंगे, उसमें हम बटर डाल देंगे। थोड़ा सा ऑयल भी ऐड कर सकते हो। ध्यान रखिए कि आपका बटर जले ना। बटर के मेल्ट होते ही इसमें हम डाल देंगे हमारे मशरूम के पीसेस साफ़ किए हुए और क्वार्टर्स में कटे हुए। आप यूज़ कर सकते हो मशरूम। इसको हम तेज़ आंच पर भुनेंगे। गैस एक बार भी सिम ना करें, तेज़ आंच पर हम इसको भूनते जाएंगे। धीरे धीरे पानी छोड़ेगा और पानी भी सूख जाएगा उसके बाद और हल्का हल्का ब्राउन होने लगेगा हमारे mushrooms. ब्राउन होते ही हम mushrooms को पैन में से निकाल कर एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। पैन को वापस रखें, इसमें तेल डालें दो चम्मच के लगभग। इसमें हम कुछ खड़े गरम मसाले डालेंगे। दो पीस छोटी इलायची डाल दी है, दो तीन पीस लौंग, एक दालचीनी का टुकड़ा और एक चक्री फूल या स्टार एनीस डाला है। इसे हम लो फ्लेम पर कुछ सेकंड्स के लिए तेल में पका लेंगे, जिससे कि गरम मसाले अपना फ्लेवर्स छोड़ दें तेल में। इसके बाद इसमें हम लोग अपने प्याज वाली पेस्ट को डाल देंगे। प्याज टमाटर पेस्ट को अच्छे से हम इसमें पका लेंगे। आँच को आप मीडियम से हाई तक रख सकते हो और इसको हिलाते हुए पकाते जाएंगे। धीरे धीरे हमारे मसाले सूखते जाएंगे और भूनते जाएंगे और इकट्ठा होते जाएंगे। मसाले अब लगभग तैयार हैं और हल्का ब्राउन हो चुके हैं। इसमें हम डाल देंगे दही और हमारे सूखे मसालों का मिक्सचर। गैस को हम सिम कर देंगे और मसालों के साथ मिलाकर दही को पकाते जाएंगे। इससे हमारे दही फटेंगे नहीं और नमक भी हम बाद में ऐड करेंगे। अगर पहले ऐड करेंगे तो दही के फटने के चांस होते हैं। तो जो मसाला मेरा भुन गया है, दही पूरा पक गया है, तब मैंने नमक ऐड किया है। अब इसको हम अच्छे से मिला लेंगे अपने मसाले के साथ। मसाले को जितने अच्छे से भूनेंगे उतने अच्छे फ्लेवर्स आएंगे। तो अच्छे से पेशेंस के साथ इसे भून लीजिए। ये तेल छोड़ने लगेगा। मसालों में मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है जिससे मेरे मसाले जले ना। मसालों को हिलाते हुए पकाएंगे। इसमें थोड़ा धनिया पत्ती मैं काट के डाल दूँगी। इससे धनिया पत्ती का बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है ग्रेवी के साथ पकने के साथ। मसाला हमारा भुनता चला जाएगा। अब मसाला हमारा लगभग जब तैयार हो जाएगा इस तरह से हम इसमें गरम मसाला पाउडर डाल देंगे। इस गरम मसाले की रेसिपी मेरे चैनल पे है, आप चाहो तो चेकआउट कर सकते हो। मसाला ऐसे तैयार हो जाएगा। फिर इसमें हम अपने mushrooms और फ्रोज़न मटर डाल देंगे। इनको भी मसालों के साथ एक मिनट पकाने के बाद इसमें हम अपना पानी डालकर एडजस्ट कर लेंगे।
बॉईल आने देंगे इसमें। जब इसमें उबाल आ जाएगा तो हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा रोस्टेड कसूरी मेथी। हाथ से मसल कर बहुत थोड़ा डालना है, वरना कड़वी हो सकती है हमारी सब्ज़ी। एक अर्दी फ्लेवर देता है हमारी ग्रेवी को। इसको अच्छे से मिला लीजिए और देखिए हमारी ग्रेवी तैयार है। गैस को बंद कर देंगे। धनिया की पत्तियों से गार्निश कर लीजिए। देखिए हमारी ग्रेवी कितनी क्रीमी और थिक बनी है। खाने में ये बहुत लजीज होती है, तो ज़रूर ट्राई करिए इस रेसिपी को। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन को क्लिक कीजिए। डिश आउट कर लेंगे हम लोग। रोटी, पूरी, पराठा, राइस के साथ आप इसे इंजॉय कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको रेसिपी पसंद आई होगी। मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में इसी तरह के और भी रेसिपीज़ के साथ। Stay happy, stay healthy, stay fit.